अ कंडुक्टिंग सर्कुलर लूप इस प्लेस इन उनिफॉर्म मागनेटिक फिल्ड ऑफ 0.04 टेसला तो बी दिया आपको 0.04 टेसला पर्पेंडिकुलर तो दे मागनेटिक फिल्ड दे रेडियस अप दे लूप इस श्रिंकिंग अट 2 मिली मिटर पर सेक्ड मतलब 2 इंटू 10 पर सेक्ड है तो यह रेडियस का श्रिंकिंग रेट दिया है तो दी आर बाइड डी ती रिया है दा इंडू सिंटीमेटर मतलब 2 इंटू 10 पर माइनस 2 मिटर है आप से पूछा है इंडू सिंटीमेटर कितना आएगा तो देखो यहां पर मैगनेटिक फिल कॉंस्टेंट है एंगल कॉंस्टेंट है रेडियस चेंज हो रहा है मतलब अरिया यहां पर अरिया भी उसका चेंज हो रहा है तो अकौडिंग टू फैरेडे लौः यह क्या होता है दी फै बाइडी टी तो फाइ को आमलोग क्या लिख सकते है दी बाइडी टी ओफ बी एकॉस दीटा यहाँ पर देखो B constant है बाहर आ गया P constant है बाहर आ गया cos theta constant है बाहर आ गया तो अंदर क्या बचा D by dt of R square चलो इसको differentiate करो B pi cos theta into यह क्या आएगा 2R dr by dt चलो अब उसने क्या क्या बोला है देखो यहाँ पर theta दिया है क्या with its plane perpendicular to the magnetic field तो plane perpendicular to the magnetic field मतलब theta कितना होगा 0 degree तो data लिखो B कितना दिया है 4 into 10 to the power minus 2 pi cos 0 कितना 1 है into 2 into R कितना दिया है 2 into 10 to the power minus 2 dr by dt कितना दिया है 2 into 10 to the power minus 3 दिया तो देखो क्या क्या होगा है यहाँ पर 4 into 2, 8 8 into 2, 16, 16 into 2 32 32 आएगा और 10 to the power minus 2 minus 2 minus 7 32 pi into 10 to the power minus 7 मतलब 3.2 pi micro volt क्या आएगा अंसर 3.25 3.2 pi micro volt option B is a correct one राइट आएगा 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 आए